Hello students, welcome to Shiksha Yantra. आज हम अपनी अगली वीडियो जो हमारी टेंस सीरीज की चल रही है past perfect tense के साथ आज शुरू करते हैं। आज का जो हमारा टेंस है past perfect tense. Past perfect tense जो past tense में कोई जो कार्य हो वो पूर्ण हुआ हो। परफेक्ट मैंने पहले भी आपको वीडियोस में बताया है, परफेक्ट मतलब वह काम वो या वो कार्य जो पूरा हो चुका हो उसको बोलते हैं हम Perfect tense. पास्ट परफेक्ट हो या प्रेजेंट परफेक्ट हो, सब जगह हम इसी तरीके से इस्तेमाल करते हैं। जैसे इसकी जो पहचान है, पहचान और भी होती है इसकी, लेकिन हम जो जनरली लिखते हैं जैसे चुका था, चुकी थी, चुके थे, या था, ये थी, ये थे, वो भी हम इसमें इस्तेमाल करते हैं। मैंने सेंटेंसेस में बनाए हुए हैं, आपको दिख जाएगा वो भी। तो जैसे इसमें पहला है कि चुका था, चुकी थी, चुके थे। इसमें जो पहला सेंटेंस है सिंपल सेंटेंस, उसमें सब्जेक्ट के साथ क्या लग रहा है, हैड लग रहा है। जो इसकी पहचान है वो क्या है, हैड है बेटा। क्या लगा मिलेगा आपको, हैड लगा मिलेगा, जिससे इसकी निश्चितता पता चलेगी आपको। वह कल विद्यालय देर से आया था। अब देखो पहली पहले सेंटेंस में चुका था, चुकी थी, चुके थे कहीं नहीं लगा हुआ, लेकिन ये एक परफेक्ट टेंस है कि वह कल विद्यालय देर से आया था। He had come late to the school. अब कल, कल लगाएं, लगेगा, कहां लगेगा, he had come late school to the school yesterday. ठीक है, कहां, यस्टरडे, यस्टरडे। इसके बाद आपका जो नेक्स्ट सेंटेंस में देखा, वे बाहर खेलने जा चुके थे। अब आ गया, वे बाहर खेलने जा चुके थे, जैसे they had gone out to play, they had gone out, ये रही थर्ड फॉर्म आपकी, वर्ब की third form V three, they had gone out to play. फिर नेगेटिव सेंटेंस है जिसका जो आपको देखने को मिलेगा, जो इसका रूल है वो है subject had not V three object. अब इसमें क्या देखने को मिलेगा, मैंने अपना काम खत्म नहीं किया था, मैंने अपना काम खत्म नहीं किया था, तो I had not finished my work, I had not finished my work. उसके बाद अजय ने दरवाजा बंद नहीं किया था। अब देखो तीन अलग अलग देखने को मिल जाएंगे, यहां पर हमने किया था, आया था और चुके थे। जो मेन जो काम है इस टेंस का वो एक ही है, और वो सीधा सा काम है कि जहां कार्य की पूर्णता दिख रही हो वो भी पास्ट में, वहां पर आप हैड लगाएंगे। ठीक है, तो ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना हम लोगों को इसके इसको लेकर। इसके बाद आपका जो नेक्स्ट है वो है इंटरोगेटिव सेंटेंस, जिसमें had subject V three object, had के साथ सब्जेक्ट लगेगा और सब्जेक्ट के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, और थर्ड फॉर्म के बाद ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट के आखिर में लगेगा आपका क्वेश्चन मार्क। क्या लगेगा, क्वेश्चन मार्क। क्या तुम घर पहुंच चुके थे, क्या तुम घर पहुंच चुके थे, हैड। अब यहां पर क्या लग गया, यहां तो मिस्टेक हो गई, यहां क्या लगेगा, हैड। क्या लगेगा, had. Had you Had you reached home, had you reached home. उसके बाद क्या वह दसवीं कक्षा पास कर चुका था? Had he passed class tenth, had he pass, क्या लगा हुआ है पास के लिए? पास्ड, ठीक है। उसके बाद आता है आपका negative plus interrogative, had subject not V three, जैसे had you not cleaned your room, क्या तुमने अपना कमरा साफ नहीं किया था, क्या तुमने अपना कमरा साफ नहीं किया था। तो यहां पर क्या लगा हुआ है, आप रूल के हिसाब से देखोगे तो स्ट्रेट लगा हुआ है सारा, हैड सब्जेक्ट नॉट वर्ब की थर्ड फॉर्म और ऑब्जेक्ट। इसी साथ क्या तुमने मुझे कल रात फोन नहीं किया था, तो क्या आया हुआ है, had you not called me yesterday, had you not called me yesterday. तो आप देखेंगे कि ये जो सेंटेंसेस हैं, आप, आप देखो यहाँ एक मेरे से भी मिस्टेक हुई हुई है, बहुत ही माइनर से चेंजेस होते हैं। अब था की वजह से हैड लग गया और है होता तो हैज have लगता, ठीक है, लेकिन सेंटेंस लगभग लगभग एक जैसे लगते हैं हम लोगों को इसे पढ़ने में, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्या करना है कि बहुत सिंपल वे में और बहुत ध्यान से इसको रखना है सेंटेंसेस को, ताकि आपके जो अब जैसे बोर्ड आ रहे हैं टेंथ के, ट्वेल्थ के और नाइन्थ और इलेवेंथ के भी अब एग्जाम्स हैं आने वाले समय में, तो कोशिश करनी है कि सेंटेंसेस को जब आप बना रहे हैं, जब आप अपनी आंसर मेकिंग कर रहे हैं, तो ये बहुत ज़रूरी लगेगा आपको करते वक्त। तो बहुत स्टूडेंट्स होते हैं जिनके माइंड में तो काफ़ी कुछ होता है लिखने के लिए, बट कई बार वो बहुत अच्छे तरीके से आंसर प्रिपेयर नहीं कर पाते, कहीं ना कहीं मिस्टेक्स होती है उनकी, और जिसकी वजह से मार्क्स कम आते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप अपने आंसर बना रहे हैं तो आपको रूल्स पे अच्छी कमांड होनी चाहिए, ताकि आप अपने आंसर्स को अच्छे से बना सकें। तो अभी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.